हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को हमारा यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा NSAID यानी non steroidal anti inflammatory drugs के क्लासेज के ऊपर और उसके इंडिविजुअल सॉल्ट्स के। पिछली वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि NSAID जो क्लास है इसको टोटल चार ग्रुप में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है non non selective COX inhibitor, जो कि कॉक्स है साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम है जो कि inflammation को कॉज करती है। दूसरा है प्रिफेंटियल कॉक्स टू इनहिबिटर। तीसरा जो इसका ग्रुप है वो है सिलेक्टिव कॉक्स टू इनहिबिटर और चौथा ग्रुप है इसका analgesic antipyretic with poor anti inflammatory action. ये टोटल चार ग्रुप में NSAID क्लास को डिवाइड किया गया है। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ इसके फर्स्ट क्लास यानी नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले ताकि ड्रग से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो आप तक पहुंच सके। फर्स्ट ग्रुप की बात करें तो जो कि है नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर, जिसको टोटल छः सब ग्रुप में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला है सैलिसाइलेट। सैलिसाइलेट के अंदर जो ड्रग आती है वो है एस्पिरिन, जो कि पेन को रिलीव करने में काम आती है और माइल्ड और पुअर इसका एक्शन देखा गया है inflammation में भी। एस्पिरिन के साथ अलग अलग composition भी आती है बहुत सारे सॉल्ट की, तो वो मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा। इसका जो दूसरा क्लास है नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर का, इसका दूसरा क्लास है प्रोपायोनिक एसिड डेरिवेटिव। इसमें जो सॉल्ट आते हैं वो है आइब्रूफेन, नॉर आइब्रूफेन की बात करें तो इसके साथ भी बहुत सारे composition आते हैं। पैरासीटामोल काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किए जाने वाला ड्रग है आइब्रूप्रोफेन के साथ और काफ़ी ज़्यादा सूटेबल भी है और पेशेंट का पॉजिटिव इफेक्ट भी देखा गया है। नेक्स्ट जो सॉल्ट है इसके अंदर वो है नेप्रोक्सेन, उसके बाद कीटोप्रोक्सेन और फ्लूरबीप्रोफेन। ये सारे सॉल्ट आते हैं प्रोपायोनिक एसिड डेरिवेटिव के अंदर। इसके नेक्स्ट क्लास है फेंटामेट, जिसके अंदर जो सॉल्ट आते हैं वो है मेफिनेमिक एसिड। मेफिनेमिक एसिड के साथ composition की बात करें तो बहुत सारे composition है, जैसे डाइक्लोफिनेक के साथ मेफिनेमिक एसिड, जो कि पे स्मूथ मसल्स जो होते हैं हमारे शरीर के, उसके पेन के रिलीफ में ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। पैरासीटामोल के साथ भी मेफिनेमिक एसिड का composition आता है। चौथे ग्रुप की बात करें तो इसका चौथा जो ग्रुप है वो है इनोलिक एसिड डेरिवेटिव, जिसमें जो सॉल्ट आते हैं वो है पायरोक्सिकैम, टेनोऑक्सिकैम। ये दोनों सॉल्ट आते हैं एनोलिक एसिड डेरिवेटिव में। और नेक्स्ट जो सॉल्ट है वो है एसिटिक एसिड डेरिवेटिव, जिसके अंदर जो सॉल्ट आते हैं एसिटिक एसिड डेरिवेटिव क्लास के अंदर जो सॉल्ट आते हैं वो है कीटोरोलैक, इंडोमेथासिन, नेबुमेथोन, ये सारे सॉल्ट आते हैं। इसका जो छठा क्लास है वो है पायरो सॉरी पैराजोलिन डेरिवेटिव। इसके अंदर जो सॉल्ट आते हैं वो है फिनाइल ब्यूटाजोन, ऑक्सीफिना ब्यूटा ऑक्सीफेन ब्यूटाजोन, पायरो प्रोपाइफेनाजोन, ये तीनों सॉल्ट आते हैं इसके अंदर। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। इस वीडियो को बनाने का एक ही मकसद है आप सभी को ड्रग्स के बारे में, मेडिसिन के बारे में बताना। तो इसे आप देखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching my video. Thank you.